रोजाना की भांति <clears throat> मैं उपस्थित हूँ अगले रोग को, अगले रोग की चर्चा के संदर्भ में। कल हम लोगों ने रक्तपित्त के बारे में कुछ चर्चा की थी। कुछ प्रश्न उस दिन के आए हुए हैं। योगेश महाजन जी सर्वप्रथम उपस्थित हो गए हैं, अदिति त्रिपाठी भी उपस्थित हो गई हैं। आप सबको नमस्कार। मनोरंजन साहू जी उपस्थित हो गए हैं। समय का आप सब ध्यान रख रहे हैं। विकास चौधरी जी आ गई हैं। विकास चौधरी जी, विनेश्वर श्रीवास्तव जी उपस्थित हैं। अब आइए कुछ प्रश्नों के उत्तर हम ले लेते हैं। पहले मुंडक्कल वासु सुशील, तृप्ति सिंघल, बिंदु गुप्ता, नीलम शुक्ला जैसे चिकित्सक उपस्थित हो गए हैं। विजय सैनी जी ने पूछा है, उनका एक पेशेंट है, यूएसजी रिपोर्ट उन्होंने करवाई है, रिपोर्ट में एसिड पेप्टिक डिसीज और डिस्टेंडेड बॉवेल लूप ये आया हुआ है। <clears throat> जैसा कि आप सब जानते हैं, एसिड पेप्टिक डिसीज इसके अंतर्गत gastroesophageal reflux, gastritis, gastric ulcer, duodenal ulcer, oesophageal ulcer आदि का समावेश होता है। यानी ये सब डिसीज एसिड पेप्टिक डिसीज के अंतर्गत आती हैं। इसमें हम सबसे ज़्यादा जो कॉमनेस्ट डिसीज मिल जाती मिलती है वो है पेप्टिक अल्सर और ड्यूडनल अल्सर। तो इसी की चिकित्सा के बारे में हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप विरेचन करा दें। विरेचन कराने से उपस्थित पित्त निकल जाएगा। विरेचन के लिए पंचतिक्त घृत या शतावरी घृत से आभ्यंतर स्नेहपान कर लें और फिर त्रिव्रत अमलतास गूदा 20-20 ग्राम लेके इसका काढ़ा बना लें और इसमें कैस्टर ऑयल 40 एम एल डाल करके विरेचन करा दें। विरेचन करने के बाद संसर्जन क्रम, फिर दवाइयाँ आप स्टार्ट करें। एक प्रसिद्ध योग है मेरा जो हमें हमेशा अल्सर इसमें पेप्टिक और ड्यूडनल अल्सर में देता हूँ, वो है अश्वगंधा सॉरी शतावरी चूर्ण 100 ग्राम, मुलैठी चूर्ण 100 ग्राम, और 20 ग्राम मंडूर भस्म। ये योग हम बना के रखते हैं, एक एक चम्मच सुबह शाम को या दिन में तीन बार दुग्ध के साथ इसका सेवन कराते हैं। रस औषधियों में सूत शेखर रस 125 मिलीग्राम, प्रवाल पिष्टी 250 मिलीग्राम और मुक्ता प्रवाल पंचामृत 60 मिलीग्राम। ये एक मात्रा है, ऐसी दो या तीन मात्रा रोगी को हम देते हैं। इससे काफ़ी रोगी को आराम प्राप्त होता है। इसके अलावा अविपत्तिकर चूर्ण पाँच ग्राम भोजन के एक घंटे बाद दोनों टाइम देना चाहिए। एंटासिड बहुत सारी टैबलेट आती हैं, उनको भी आप प्रयोग कर सकते हैं। जैसे चरक की अल्सरेक्स टैबलेट है, उसका भी प्रयोग आप कर सकते हैं। लेकिन शतावरी और जो मैंने मुलेठी का जो योग बताया है वो बहुत ही लाभप्रद है, उसको आपको लगातार देना है। लगभग दो महीना से तीन महीने तक आपको दवाई देनी पड़ेगी। एक और प्रश्न है उनका, पेशेंट है उनका कोई हार्ट बर्न है, माइल्ड वोमिटिंग होती है, एब्डोमिनल पेन होता है, इसमें भी आप एसिड रिफ्लेक्स है ये एक तरीके से, इसमें भी आप विरेचन कराएं और विरेचन करने के बाद फिर एंटासिड ट्रीटमेंट जो आयुर्वेद का है वो आप इसको देवें। डॉक्टर योगेश महाजन, इन्होंने पूछा है कि वो एक पेशेंट है उनका, suddenly restriction of neck movement, neck movement उसके सडन इफेक्टेड हो गए हैं। ये हो जाता है कभी-कभी, हम जब तकिया ठीक से नहीं लगाते, ठीक से हमारी पोजीशन लेटने की नहीं रहती, कभी-कभी हम टीवी लगातार देखते हैं, ऐसे कारणों से नेक में वेदना हो सकती है और इधर-उधर घुमाने में तकलीफ रोगी को हो सकती है, कई बार चक्कर भी आ सकते हैं। ऐसे पेशेंट में थोड़ा एक्सरसाइज का सहारा लें, साथ में बाह्य अभ्यंग सहचर तैल से करने के पश्चात पत्रपिंड स्वेद करें। पत्रपिंड स्वेद में लाभ होगा, फॉलोड बाय नाड़ी स्वेद। ये आप सात दिन करके देखें, यदि सामान्य लेटने की वजह से कोई यह तकलीफ हुई है तो निश्चित रूप से इसमें आराम हो जाएगा। लेकिन यदि इस पर भी नहीं ठीक होता है तब फिर ग्रीवावस्ती आपको लगानी पड़ेगी। ग्रीवा के पृष्ठभाग में लॉन्गिट्यूडनल आपको उड़द दाल का टैंक बनाना पड़ेगा और उसमें डेढ़ अंगुल ऑयल भरना पड़ेगा। सहचर तेल, अश्वगंधा बला तेल, दसमूल तेल, और फॉलोड बाय पत्रपर्णस्वेद। ऐसा कम से कम इलेवन ग्यारह दिन का कोर्स करेंगे तो पेशेंट को आराम प्राप्त होगा। औषधियों में आमवातारी रस, एकांग वीर रस, आमवातारी 250 मिलीग्राम, एकांग वीर रस 125 मिलीग्राम, महावात विध्वंसन 125 मिलीग्राम। ये एक पुड़िया है। ऐसे ही दिन में दो या तीन पुड़िया शहद के साथ सेवन कराएं। इसके अलावा महायोगराज गुगुलू दो गोली सुबह, दो गोली शाम को। महारासनादि क्वाथ ट्वेंटी एम एल, इसमें टेन एम एल कैस्टर ऑयल मिला करके भोजन के आधा से एक घंटे बाद दोनों टाइम सेवन कराएं। इससे निश्चित रूप से ग्रीवा के जो मूवमेंट है वो नॉर्मल हो जाएगा। डॉक्टर निधि शर्मा, उनका थर्टी इयर्स का पेशेंट है, फीमेल है, moderate to several severe, moderate to severe hydronephrosis की शिकायत है। पहले समझ लें कि हाइड्रो, हाइड्रो माने फ्लूइड, नेफ्रोसिस यानी फ्लूइड का अधिक मात्रा में किडनी में जमा हो जाना, इसको हाइड्रोनेफ्रोसिस कहते हैं। और ये जमा क्यों होता है कि जो फ्लूइड बाहर निकलना चाहिए यूरिटर के माध्यम से, यूरिन निकलना चाहिए, वो नहीं निकल पाता और रिटर्न इनटू किडनी ऐसा बार बार कलेक्ट होता रहता है। इस डिसीज़ का नाम है हाइड्रोनेफ्रोसिस। और ये खास तौर से कैलकुलाई, रीनल कैलकुलाई के द्वारा या बार बार इन्फेक्शन यूटीआई का होता हो, इनलार्ज प्रोस्टेट ग्लैंड, ट्यूमर हो गया हो या कोई ब्लड क्लॉट हो गया हो, इसके कारण रिटर्न ऑफ द फ्लूइड होने लगता है। तो सबसे पहले कारण का पता लगाएं, कारण की चिकित्सा करें। यदि कैलकुलाई है, रीनल कैलकुलाई है, तो रीनल कैलकुलाई का, रीनल स्टोन का ट्रीटमेंट करें। इसमें गोक्षुर, शतावरी, ककड़ी बीज और कुटकी बराबर मात्रा में एक एक चम्मच सुबह शाम सेवन कराएं। शोथहर वस्ती भी इसमें दे सकते हैं, लेखन वस्ती भी इसमें लाभ करेगी। और यदि इन्फेक्शन हो तो अधिक मात्रा में पानी पिलाएं पेशेंट को। चंद्र प्रभावटी आरोग्यवर्धिनी दो दो गोली दिन में दो बार, टैबलेट नीरोसिल दो सुबह दो शाम को। ज्वर की अवस्था हो तो गोदंती, त्रिभुवन कीर्ति रस और चंद्रकला रस, ये 250 मिलीग्राम प्रत्येक ले करके और इसकी पुड़ियों को एक एक दो दो घंटे में खिलाएं। षडंग पानी का सेवन भी इन्फेक्शन के लिए अच्छा रहता है। मुस्त परपट कोशिर चन्नोदीच नागरी है, ये पांच औषधियां हैं, इनका स्रत सहित फांड बना करके पिलाएं या सौंफ का पानी पिलाएं। 50 ग्राम सौंफ एक लीटर पानी में बॉईल कर लें, एक बार छान लें और इसको बार बार पिलाएं।
प्रोस्टेट है तो प्रोस्टेट का ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। इसमें आप लेखन बस्ती, त्रिफला, गिलोय और विडंग, इनको 50-50 ग्राम लेके 1200 एम एल पानी डाल लें, 300 एम एल बचाएं और फिर इसमें गोमूत्र 50 एम एल, शहद 50 एम एल, यवक्षार 10 ग्राम मिला करके ये बस्ती दें तो इससे प्रोस्टेट का लाभ अच्छा होगा। इसके अलावा तृण पंचमूल क्वाथ, इसकी भी आप निरूह बस्ती इसमें दे सकते हैं। एक योग मैंने शायद बताया होगा पहले भी प्रोस्टेट के लिए, जो मकई होती है जिसके हम भुट्टे खाते हैं, भुट्टे के आगे बाल होते हैं, उन बालों को इकट्ठा करवा लीजिए, सुखा लीजिए और फिर उसको जला दीजिए। जलाने से जो है वो राख बन जाएगा। इसकी आप कैप्सूलिंग कर सकते हैं वन थाउजेंड एम जी की, दो दो कैप्सूल दिन में दो बार, ये लगातार तीन महीने तक दें। प्रोस्टेट में बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। इसके अलावा प्रोस्टीना है, प्रोस्टीज है, बहुत सारी औषधियाँ हैं, कांचनार गुगुल है, गोक्षुरार गुगुल है, इनका भी प्रयोग आप कर सकते हैं। तो कारण को देख करके आप ट्रीटमेंट करें। क्लॉट हो गया है तो क्लॉट को कैसे हुआ है ये आपको देखना पड़ेगा और इसको फोर्सली ज़्यादा पानी पिला पिला करके, जैसे मैंने सौंफ का पानी कहा आपको, ज़्यादा पिलाएंगे तो क्लॉट भी कई बार निकल जाता है और मार्ग साफ हो जाता है। डॉक्टर, हाँ, इनका एक और क्वेश्चन है, उनका फीमेल का कोई पेशेंट है, बाईस साल की उम्र है, इर्रेगुलर मेंसेस है, एसिडिटी है, कॉन्स्टिपेशन है और फेस हेयर ग्रोथ है, अनवांटेड फेस हेयर ग्रोथ। ये हार्मोनल डिस्टर्बेंस की वजह से होता है, एसिडिटी भी है, कॉन्स्टिपेशन है, तो इसमें सबसे पहले आप विरेचन कर्म कराएं। विरेचन कर्म से कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी आराम होगा। इर्रेगुलर मेंसेस, इनके लिए लगातार अशोकारिष्ट, कुमारी आसव दो दो चम्मच, चार चम्मच पानी भोजन के बाद दोनों टाइम पेशेंट को देवें। पुष्यानुग चूर्ण एक एक चम्मच दिन में दो तीन बार लगातार देवें और कारण का परीक्षण करें, हार्मोन्स का भी टेस्ट कराएं किस वजह से ये इर्रेगुलर मेंसेस हो रही है, और उसके बाद फिर आप ट्रीटमेंट फिक्स करें। सविता पाटिल जी ने प्रश्न किया है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स का ट्रीटमेंट, ये बहुत बृहद सब्जेक्ट है।
लेकिन सामान्यतः तस्याम संशोधन ही शुद्धा सुखी जात बुलापना रसायनम प्रयुंजित तत्प्रयोक्ष्यामि शोधनम, इसमें रसायन औषधियों का सेवन कराना पड़ेगा, तो उसके पहले आपको शोधन कराना चाहिए। ऑटो इम्यून में शोधन कराना बहुत ही अच्छी बात है। वमन, विरेचन और काल वस्तिक्रम से वस्तिक्रम, ये प्रक्रिया करने के पश्चात फिर जो रसायन औषधियां हैं, जैसे आमलकी रसायन, अभयामलक रसायन, या जो चरक ने वर्णन किया है हरितकी वसा, हरितकी नाम चूड़ानी सैंधवा अमलके गुणम वचा विडंग रजनी पिपली विश्वभेजम पिवेदुष्णा मुना जंतु स्नेह सोदोपादन तेन शुद्ध शरीराय कृत संसर्जनाय च त्रिरात्रम यावकम दद्यात पंचाहम वा विसर्पसा सप्ताहम वा पुराणस यावत् शुद्धस्तु वर्ष शुद्ध कोष्ठम तु तम ज्ञात्वा रसायनम उपाचरित। ये रसायन अध्याय आप चिकित्सा स्थान में चरक में देख सकते हैं इसको। यह भी रसायन बहुत ही श्रेष्ठ है, इसका प्रयोग व्याधि क्षमत्व बढ़ाने के लिए करना चाहिए। इसके अलावा पिपली रसायन, वर्धमान पिपली रसायन ऑटो इम्यून के लिए बहुत अच्छी है। वर्धमान पिपली रसायन आचार्य चरक ने तो 10-10 पिपली प्रतिदिन लेने के लिए कहा है और 1000 पिपली तक लेने को कहा है। उतना ना लीजिए, एक पिपली से चालू करिए, 10 पिपली तक ले जाएं, 10 पिपली से फिर कम करिए। ऐसा 2-3 up down up down course करेंगे तो निश्चित है व्याधि क्षमत्व की वृद्धि इसमें जरूर होगी। इसके अलावा अश्वगंधा, शतावरी और मुलेठी, ये चरक का योग है, बराबर बराबर लेकर के चूर्ण बना लें और एक एक चम्मच दिन में 2 बार दूध के साथ इसका सेवन करें। इसके अलावा ब्राह्मी अवलेह, च्यवनप्राश, मेनॉल माल्ट, इनका निरंतर सेवन किया जाए, इससे भी व्याधि क्षमत्व बढ़ता है। दूसरा, आपकी लाइफ स्टाइल, लाइफ स्टाइल आपकी ठीक होना चाहिए। डॉक्टर अर्चना वर्मा जी ने एक पेशेंट के बारे में पूछा है कि रात्रि में पैर के अंगूठे में स्वेलिंग हो जाती है और वेदना भी होती है, लेकिन दिन में ठीक हो जाता है। तो ये प्रारंभिक अवस्था गाउट की मुझे लगती है। यूरिक एसिड डिपॉजिट होने लगा है और ये यूरिक एसिड ज़्यादातर रात्रि में ही अटैक करता है। आप यूरिक एसिड का टेस्ट करा लें, अगर यूरिक एसिड पॉजिटिव मिलता है तो कैशोर गुगुल, सिंहनाद गुगुलू दो दो गोली दिन में 2 बार, अग्निकुमार रस शोथारी लौह, अग्निकुमार रस 125, शोथारी लौह 250 और आम वातारी रस 250, इनकी एक पुड़िया दिन में दो तीन बार इसका सेवन कराएं। इसके अलावा दशांग लेप, दशांग लेप करीब 20 ग्राम ले लें, एक चम्मच सरसों तेल डाल करके इसको आधा कप पानी में अच्छी तरह पका लें, लेप बना लें और इस लेप को लगा करके और व्रण पट्टबंधन कर लें। इससे अगर आप सात दिन भी प्रयोग करते हैं तो निश्चित रूप से आपको आराम प्राप्त होगा। दूसरा, खटाई तली मली चीज़ें न लेवें और चलना फिरना करेंगे तो मूवमेंट में भी ये ठीक हो सकता है। जैसा आपने कहा भी है कि दिन में ठीक रहता है। ज्योति बाला डामोर, सात साल का पेशेंट है उनका, वो जब चलते हैं तो inward bending of the feet, जो फीट है वो इनवर्ट हो जाते हैं। इसके माने ये हुआ कि सॉफ्टनिंग ऑफ द बोन ऐसे बच्चे में है, तो इसमें अधिकतम कैल्शियम का सेवन कराएं। वायु अभ्यंग और बाह्य स्वेदन, और इसमें षष्टिक शाली स्वेद बहुत अच्छा फायदा करेगा। षष्टिक शाली स्वेद, साठ दिन में पैदा होने वाला चावल जिसको हम शाली चावल कहते हैं, लेडीज इसको उपवास में सेवन करती हैं, यह स्वेद कराएं। इसमें अश्वगंधा, शतावरी और बलामूल, तीन औषधियों में कोई भी मिल जाए या तीनों मिल जाए, इनका काढ़ा बना लें आप चार सौ एम एल, सौ एम एल शेष अलग रख लें। तीन सौ एम एल में लगभग सौ ग्राम, पचास से सौ ग्राम चावल लेके, लाल चावल जिसको हम साली चावल कहते हैं, डाल करके इसको पकाएं अच्छी तरह। पकाने के बाद अच्छी तरह उसको मैश कर लें और इसकी दो पोटली बना लें। मैं भूल गया थोड़ा बताना आपको। मान लीजिए चार सौ एम एल क्वाथ बनाया आपने तो इतना ही आपको दूध डालना है, तो टोटल कितना हो गया आठ सौ एम एल। और इसमें सौ एम एल आप शेष कर लें, सात सौ एम एल में चावल पका लें। दो पेशेंट के लिए सफिशिएंट है। दो सौ ग्राम चावल डाल के और पका लें और इसकी दो पोटली बनाएं। और जो सौ एम एल आपने बचाया है वो किसी बर्नर में या गैस सिलेंडर में उसको रखकर धीरे धीरे गर्म करते रहें और पोटली को उसमें डुबो करके और जो लेग्स हैं जहाँ पर टेढ़ापन है वो ऊपर से नीचे की ओर अच्छी तरह मालिश करें।
षष्टिक शाली स्वेद करने के पहले अश्वगंधा बला तैल या सहचर तैल या दशमूल तैल से अभ्यंग कर लें। अभ्यंग करने के बाद ही षष्टिक शाली स्वेद करें। ये लगातार 21 दिन का कोर्स करें, इससे जो बेंडिंग है वो निश्चित रूप से ठीक होगी। औषधियों में प्रवाल पंचामृत 60 मिलीग्राम, एकांग वीर रस 125 मिलीग्राम, गिलोय सत्व 250 मिलीग्राम। ये एक पुड़िया है। ऐसी दिन में दो पुड़िया च्यवनप्राश के साथ या ब्राह्मी अवलेह के साथ बच्चों को देवें। इससे निश्चित है आप मालिश से और षष्टिक शालिश से जो टेढ़ापन आ रहा है वो ठीक हो जाएगा। डॉक्टर शुभम एस पवार, इन्होंने कहा है ड्राई हेयर और ड्राई स्किन, आजकल तेल न लगाने का फैशन चला हुआ है, जबकि नारियल तेल या तिली तेल का कम से कम दिन में एक बार तो सर्वांग अभ्यंग अच्छी तरह करना चाहिए। बालों में भी अच्छा तेल लगाना चाहिए। आप देखेंगे अगर रोजाना अभ्यंग करते हैं, रोजाना बालों में तेल लगाते हैं, तो यह शिकायत नहीं रहेगी। ज़्यादातर ये ओल्ड एज में शिकायत होती है, त्वचा में सूखापन, उनको खुजली होने लगती है। तो नित्य रूप से अभ्यंग करें तिली तेल से या नारियल तेल से, तो ये जो शिकायत है वो नहीं रहेगी। इसके अलावा एलोवेरा एक चम्मच और आंवला का जूस एक चम्मच आजकल बाज़ार में उपलब्ध है, ये दिन में दो बार इसका सेवन कराएं। स्किन में मोहा लोशन एक आता है, चरक कंपनी का है मोहा लोशन, एलोवेरा का है ये, दिन में एक बार इसका भी लगाएं, इससे भी चिकनाहट आ जाएगी। तैल में अच्छा भृंगराज तैल, चमेली तैल, इनका प्रयोग करें तो जो सूखापन है वो निश्चित रूप से ठीक हो जाएगा। कभी-कभी त्रिफला क्वाथ से धो लें सर को, हफ्ते में एक बार। त्रिफला को पानी में भिगो करके रख दें और इसको सुबह प्रातःकाल अच्छी तरह पका लें, काढ़ा बना लें और फिर इससे अपने सिर को अच्छी तरह धोएं। जब आप त्रिफला लगाते हैं तो थोड़ी देर एक आध घंटे तक सिर में लगा रहना चाहिए, उसके बाद आप धोएं तो इसका इफेक्ट आपको ज़्यादा प्राप्त होगा। Shalini Singh, varicose veins, varicose veins में निश्चित रूप से ज़्यादातर स्थूल रोग में प्राप्त होता है या जो बहुत अधिक तक खड़े रहते हैं अधिक देर तक, उनको भी इस प्रकार की व्याधियां हो जाती हैं। इसमें विरेचन श्रेष्ठ चिकित्सा है। पंचतिक्त घृत से आभ्यंतर स्नेह पान करा के बढ़िया विरेचन करा दें। विरेचन के बाद संसर्जन क्रम और दूसरी महत्वपूर्ण चिकित्सा है रक्तमोक्षण। रक्तमोक्षण शिरावेद से कर सकते हैं या जलौ का उच्चारण से। जलौ का उच्चारण ज़्यादा श्रेष्ठ है। प्रत्येक दूसरे दिन दो दो जलों का इफेक्टेड पोर्शन में आप लगाइए, इससे तत्काल आपको आराम प्राप्त होगा। इसके अलावा कैशोर गुग्गुलु, अमृतादि गुग्गुलु दो दो गोली दिन में दो बार इसका सेवन कराएं। रसौषधियों में शोथारी लौह, श्वेत परपटी शोथारी लौह 250, श्वेत परपटी 250 और तृणकांत पिष्टी रस 250, तृणकांत पिष्टी तृणकांत पिष्टी 250 ये दिन में दो तीन बार सेवन कराएं। इसके अलावा पुनर्नवाष्टक क्वाथ 30 एम एल खाली पेट में दोनों टाइम आप सेवन कराएं तो वेरिकोज वेन्स में निश्चित रूप से आराम प्राप्त होगा। संजय ने पुंसवन संस्कार के बारे में जानना चाहा है। प्राचीन काल से ही हमारे भारतीय संस्कृति में स्थापित है सोलह संस्कार करने की, सोलह संस्कार किए जाते हैं, उसमें एक पुंसवन संस्कार भी है। आज हम लोग पुंसवन संस्कार इसलिए कराते हैं कि भाई हमारा बालक पैदा हो, लड़कियां दो हो गई हैं, बालक पैदा हो। लेकिन शास्त्रों में जो पुंसवन संस्कार है वो एक प्रकार का भारतीय संस्कृति परंपरा के अनुसार से पूजन की विधि है, ताकि जो गर्भधारण हुआ है वो बढ़िया हो, बुद्धिमान बालक पैदा हो, शक्तिशाली बलवान पैदा हो, या किसी को जो आपने स्मरण किया है वैसा बालक पैदा हो, इसलिए पुंसवन संस्कार किया जाता है। यहाँ पर एक नस्य विधि बताई है आचार्यों ने। आपने बरगद का पेड़ जानते ही हैं। बरगद में जो वटांकुर होते हैं, पत्ते जब बनते हैं उसके पहले वटांकुर होते हैं, नुकीले वटांकुर होते हैं। वो सात वटांकुर आप तोड़ लें, रोजाना सात की आवश्यकता पड़ेगी, तोड़ करके आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। इनको अच्छी तरह धो करके गर्म पानी में और बारीक करके इसका रस निकाल लीजिए। और ये रस ऐसा कहा जाता है, यदि पुत्र की इच्छा हो तो दक्षिण नासा में डालें चार चार से छह बूंद, और यदि लड़की की इच्छा हो तो वाम नासा में नस्य देवें। ये सूर्योदय के पहले देना चाहिए। ऐसा लगातार ये तीसरे महीने में, गर्भधारण के तीसरे महीने में ये पंद्रह दिन का प्रयोग आपको करना है। इससे बालक भी या गर्ल पैदा हो रही है, लड़की है, सभी पुष्ट पैदा होंगे। इसके अलावा एक योग और बताया गया है, पीपल के पत्ते आप कोमल पत्ते दो नग तोड़ लीजिए और वट वट वृक्ष में आपने जो जड़ें लटकती रहती हैं, आपने देखा होगा जड़ें जो है लटकती रहती हैं बरगद के पेड़ में, उनके अग्रभाग जो श्वेत वर्ण का होता है वो आप सात नग, सात सेलेक्ट कर लीजिए, तोड़ लीजिए। और गिलोय लगभग पाँच ग्राम, तो गिलोय पाँच ग्राम, पीपल के पत्ते दो, और जो लटे हैं जिसको हम जड़ भी कहते हैं, वो लटकती रहती हैं, उसके अग्रभाग के साथ इन तीनों को मिला के पानी में बारीक पीस लीजिए अच्छा, और स्टील की कटोरे में रख करके प्रातःकाल सूर्योदय के पहले, नस्य के पहले उसको सूंघें, दोनों नासा से सूंघें और इसके बाद उसको खा लेवें। खाने के बाद गोदुग्ध गोदुग्ध से बनी खीर, गोदुग्ध से बनी खीर चावल की गाढ़ी बननी चाहिए, उसका सेवन कर लीजिए। ये क्रियाएं पंद्रह दिन तक आपको करना है। इसमें जो बालक और बालिका पैदा होगी हृष्ट पुष्ट होगी और बड़ी बुद्धिमान होगी। माता जिसको गर्भ धारण हुआ हो उसका वातावरण, उसका एनवायरनमेंट भी पॉजिटिविटी से बढ़ा हुआ होना चाहिए, निगेटिविटी उसमें नहीं आनी चाहिए। इस तरीके से पुंसवन संस्कार करने से हृष्ट पुष्ट बालक की या बालिका की उत्पत्ति होती है। इसे ही पुंसवन संस्कार कहा जाता है। पुंसवन माने वैसे तो इसको देखा जाए तो लड़का पैदा करने के लिए करा जाता है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि वो जो लड़का होता है वही नरक को पालन कारण, नर को पालनकार होता है, नर को नरक को तर, तारने वाला होता है, ऐसा कहा जाता है। वही तरणी जिसको कहा जाता है वो पुरुष ही, लड़का ही होता है। तो इसलिए पुंसवन संस्कार की कल्पना आचार्यों ने की है। डॉक्टर कौशिक पांचाल, इन्होंने क्रॉनिक रीनल फेलियर के ट्रीटमेंट के बारे में पूछा है। Chronic renal failure, serum creatinine जब दस के ऊपर हो जाए तो समझ लेना चाहिए कि क्रॉनिक रीनल फेलियर है। इसमें तृण पंचमूल क्वाथ, वरुणादि क्वाथ, तीन सौ एम एल बना, काढ़ा बना लें, दस ग्राम यवक्षार और गोमूत्र पचास एम एल, पचास एम एल शहद, ये बस्ती देवें और वरुणादि क्वाथ का हर दो दो घंटे में सेवन कराएं। इसके अलावा गोक्षुर, ककड़ी बीज, शतावरी और कुटकी बराबर मात्रा में लेके एक एक चम्मच सुबह शाम इसका सेवन करें। इसके अलावा चंद्रप्रभावटी दो दो गोली दिन में दो बार, पुनर्नवाष्टक क्वाथ भी आप इसमें सेवन करा सकते हैं। बार बार ये प्रक्रियाएं करेंगे तो निश्चित रूप से आपको फायदा प्राप्त होगा। आइए हमारे सुधी चिकित्सक, विद्वान चिकित्सक जो नित्य प्रतिदिन इस कार्यक्रम से अपना लगाव बनाए हुए हैं, ऐसे डॉक्टर दिनेश जोशी जी, Ayush Darpan के कर्ताधर्ता डॉक्टर नवीन जोशी जी, मनोरंजन साहू जी, रेखा वर्मा जी, रश्मि ध्यानी जी, सुनील रातोरी, महेंद्र चतुर्वेदी जी सम्माननीय चिकित्सक हैं, संतोष सिंह, शीतल गुंजनवार और मेरे अच्छे मित्र मोहम्मद शाहिद, निर्मला स्वाल, योगेश महाजन और सुधी चिकित्सक और निरंतर सुनने वाले, समय पर उपस्थित होने वाले वंदना पाठक जी, उषा तभानी जी, शिल्पा पालस्कर जी, doctor Sudhir Verma, doctor Pawan Jogi, doctor Sukhmant Mishra, Sanjay Sanjay ji, Neetu Batra, K N Gangwar, Deepali Agarkar ji, Aditi Tripathi ji, Archana Verma ji, Shailendra Thakur ji, Neelam Shukla ji, Mukambika Rachna ji, Anand Ayurveda और मेरे प्रिय वैद्य आर बी प्रजापति, सुधीर वर्मा जी, विनेश्वरी श्रीवास्तव, गिरिराज प्रसाद शर्मा जी वरिष्ठ चिकित्सक हैं, अनवर में बहुत अच्छी पंचकर्म का हॉस्पिटल है उनका, अरुणा शर्मा जी, विकास चौधरी जी, संजय जी जो कि मुलुंड में रहते हैं बॉम्बे में, और मैं भी बॉम्बे में ही रहता हूँ, राजेंद्र कुंद्रा जी, संध्या पांडे, गौरव पारधी, ये विद्वान चिकित्सक इस कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं और ठीक चार बजे इस कार्यक्रम में उपस्थित हो जाते हैं। ये बहुत ही अच्छी, आप सबको बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन। अब आइए आज थोड़ा से अल्सरेटिव कोलाइटिस के बारे में चर्चा करते हैं। जो अल्सरेटिव कोलाइटिस बहुत ही गंभीर व्याधि है और बहुत ही कष्ट साध्य व्याधि है, और मज़े की बात है कि यह नवयुवकों को ज़्यादा होती है।
इसमें जैसा कि आप जानते हैं, पेट में दर्द तो होता ही है, साथ साथ में 20 से 30 बार मल प्रवृत्ति होती है, जिसमें रक्त श्लेष्मा की भी प्रवृत्ति होती है। इसको व्रणयुक्त बृहदांत्र शोथ कह सकते हैं आयुर्वेद में। हालांकि इसका कोई अलग से अल्सरेटिव कोलाइटिस के नाम से अलग से इसका वर्णन नहीं है। इसकी तुलना हम क्षतज ग्रहणी से कर सकते हैं। क्षतज ग्रहणी और ट्रीटमेंट भी लगभग ग्रहणी के समान ही इसमें किया जाता है। अल्सरेटिव कोलाइटिस का अब तक कोई विशिष्ट निदान ज्ञात नहीं है कि किस वजह से यह होता है, परंतु सामान्यतः यह व्याधि, जैसा मैंने पहले बताया, युवा वर्ग में अधिक पाई जाती है। संभवतः आंतर्गत व्याधि क्षमत्व में अल्पता हो जाने के कारण यह व्याधि उत्पन्न होती है। जब विभिन्न प्रकार के जीवाणुओं द्वारा स्रवित विष, जिसको हम टॉक्सिन कहते हैं, इनका समुचित प्रतिकार अन्न आंत्र द्वारा नहीं हो पाता, तब आंत्र में धीरे धीरे शोथ की उत्पत्ति होकर और व्रणोत्पत्ति अल्सर का निर्माण हो जाता है। इसके निदान में जैसा मैंने पहले बताया अज्ञात कारण है, फिर भी आंतर्गत संक्रमण, इन्फेक्शन इन the intestine या लार्ज इंटेस्टीन, पोषक आहार की अल्पता, मानसिक कारण जैसे क्रोध, दुखित, चिंता, उदास हमेशा रहना, अत्यधिक कार्य करना और साथ साथ में व्याधि क्षमत्व की कमी, इन कारणों से अल्सरेटिव कोलाइटिस उत्पन्न होता है। आइए पैथोजेनेसिस देखें, संप्राप्ति देखें। अल्सरेटिव कोलाइटिस में रेक्टम, गुदा सबसे अधिक प्रभाव उसमें पड़ता है। करीब करीब 90 टू 95 परसेंट व्यक्तियों में गुदा में, रेक्टम में सबसे अधिक तकलीफ उनको महसूस होती है। विभिन्न मानसिक कारणों से हाइपोथैलेमस केंद्र उत्तेजित हो जाता है, जिससे आंत्र में लाइसोजाइम की अधिक मात्रा में उत्पत्ति होने लगती है। परिणामस्वरूप आंत्र में उपस्थित ट्रिप्टिक एंजाइम म्यूकस मेम्ब्रेन को नष्ट कर देता है।
क्योंकि लाइसोजाइम के द्वारा श्लेष्म कला को पहले से ही पतला कर देती है। इस प्रकार उसमें व्रण उत्पन्न हो जाता है और इसी को हम अल्सरेटिव कोलाइटिस की उत्पत्ति कहते हैं। अल्सरेटिव कोलाइटिस की उत्पत्ति हो जाती है। लक्षण में जो मेन सिम्टम है वह है वाटरी डिस्चार्ज, पतले मल प्रवृत्ति होना, मल के साथ बहुतायत में श्लेष्मा का निकलना और लगभग 20 से 30 बार मल प्रवृत्ति भी सीवियर अवस्था में हो सकती है। मल के साथ पश, पूय, ब्लड और म्यूकस अधिक मात्रा में स्रवित होने लगता है। रोगी बहुत ही वीकनेस महसूस करता है। साथ में fever, anaemia, wasting of muscles, मल त्याग करते समय ऐंठन, मरोड़ होना और तीव्र वेदना की उत्पत्ति पेशेंट में हो जाती है। परिणामस्वरूप इसके कारण से रोगी जो है अत्यंत कमजोर हो जाता है। उपद्रव के रूप में severe intestinal bleeding, then perforation, intestinal perforation, partial intestinal obstruction भी हो सकता है और गुदा अर्थात रेक्टम में एब्सिस या फिस्टुला की उत्पत्ति भी इसमें हो सकती है। आइए चिकित्सा के बारे में हम क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले निदान परिवर्जन, सामान्यतः क्रिया योगो निदानम परिवर्जनम, और आवश्यकता अनुसार यदि बहुत ही ब्लड का क्षरण हो गया हो तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन भी करा लेना चाहिए। To maintain fluid electrolyte balance, acid and base electrolyte balance को मेंटेन हमको करना है, इक्विलिब्रियम करना है। और इसमें जो मेरी अनुभूत चिकित्सा है वह कल्प चिकित्सा, पर, पंचामृत परपटी कल्प, ये तीस दिन का प्रयोग आप इसमें कराएं। मैं इसको बता चुका हूं कैसे प्रारंभ करना है। साठ मिलीग्राम से या सौ मिलीग्राम से सौ, सौ मिलीग्राम पंचामृत परपटी प्रथम दिन, ऐसा दस दिन तक बढ़ाते जाएं और फिर ग्यारहवें दिन से कम करना चालू करें और फिर बीसवें दिन फिर सौ एम, सौ एम जी आ जाती है। तो ये बीस दिन का कोर्स है। ऐसा ही तीस दिन का कोर्स भी हम दे सकते हैं। तीस दिन के कोर्स में सौ मिलीग्राम से प्रारंभ करें, दसवें दिन यह मात्रा हज़ार एम जी की हो जाएगी और ये मात्रा ग्यारहवें से लगा करके बीस दिन तक यही मात्रा है, एक ग्राम की मात्रा देते हैं। फिर इक्कीसवें दिन से फिर घटाना चालू करते हैं, नाइन हंड्रेड एम जी, फिर एट हंड्रेड और फिर तीसवें दिन हंड्रेड एम जी। इस दौरान छाछ का ही सेवन कराएं। छाछ प्रारंभ में एक गिलास, फिर दो गिलास, तीन गिलास, चार गिलास, पाँच गिलास, लगभग पाँच से छः लीटर तक दिन भर में छाछ आप पिला सकते हैं। अनुपान के रूप में घृत भारजित जीरा और घृत भारजित हींग पाँच सौ पाँच सौ मिलीग्राम मिला करके सेवन करें। ये निरन्न है, सान्न भी कर सकते हैं, दलिया के साथ या खिचड़ी के साथ भी ये प्रयोग किया जा सकता है। इससे आमाशय को या बृहदांत्र को रेस्ट मिलता है और जो व्रण होते हैं वो हील हो जाते हैं और रोगी ठीक हो जाता है। तो पर्पटी कल्प भी करना चाहिए। दूसरा, दीपन पाचन औषधियों का प्रयोग, स्तंभक औषधियों का प्रयोग, जैसे कहर, कहर, कहरवा पिष्टी, बोलबद्ध रस, जात्यादि तैल की बस्ती, ये ब्लड को रोकने के लिए श्रेष्ठ हैं। और एक श्रेष्ठ चिकित्सा इसमें है पिच्छावस्ती। पिच्छावस्ती बहुत ही श्रेष्ठ है। पिच्छावस्ती में मुलैठी, धाय पुष्प, शतावरी, इनका क्षीर सिद्ध तैयार कर लें दो सौ एम एल। इसमें पकाते वक्त जो शतावरी मैंने बताई, शतावरी मुलैठी जब आप पकाते हैं उसमें बेल के पत्ते, बेर बोई जिसको बोलते हैं बेर, और उसके पत्ते बीस ग्राम मिल जाए डाल दें। और जवारा, गेहूं को बो दीजिए तो जवारे पैदा हो जाते हैं, उसको करीब बीस ग्राम लेके डाल के अच्छी तरह पका लीजिए, तीन सौ एम एल काढ़ा बना लीजिए। फिर इसमें पंचतिक्त घृत डाल करके सैंधव पाँच ग्राम ये पिच्छावस्ती दीजिए। वदरई है नागबला शैलु शालमली धन्वन अंकुराह क्षीर शुद्धो क्षौद्रता शास्त्रा पिछल संहिता। सरक्त रक्त भी डाल सकते हैं इसमें, शहद और रक्त, ताज़ा रक्त बकरे या बकरी का लेकर के इसमें मिला करके करीब पचास एम एल रक्त डाल करके आप दे सकते हैं। यह है पिच्छावस्ती। पिच्छावस्ती का भी प्रयोग इसमें अच्छा है। आवश्यकता अनुसार बहुत ही इन्फेक्शियस हो गया हो तो आवश्यकता अनुसार एंटीबायोटिक एंटी एंटीबायोटिक्स का भी सेवन आप कर सकते हैं। अंत में शल्य क्रिया भी करनी पड़ सकती है। औषधियों में ग्रहणी कपाट रस 125 मिलीग्राम, प्रवाल पिष्टी रस 250 मिलीग्राम और बोलबद्ध रस 250 मिलीग्राम, ये दिन में दो या तीन मात्रा शहद के साथ सेवन कराएं।
इसके अलावा स्वर्ण पर्पटी 60 मिलीग्राम, कहरवा पिष्टी 250 मिलीग्राम, सूत शेखर रस 125 मिलीग्राम, ये दिन में दो तीन बार आप सेवन कराएं। इसके अलावा एक योग और है अनुभूत, हेमगर्भ पर, हेमगर्भ पोटली रस, हेमगर्भ पोटली रस 125 मिलीग्राम, बोलबद्ध रस 250 मिलीग्राम और प्रवाल पिष्टी 250 मिलीग्राम, ये दिन में दो बार शहद के साथ इसका सेवन कराएं। बटी में दुग्ध बटी, कुटज घन बटी और जाति फलादि बटी, ये एक साथ मध्य में सात दिन जाति फलादि देवें, सात दिन दुग्ध बटी, सात दिन कुटज घन बटी। इससे पेशेंट को भी अच्छा लगेगा और रोगी को भी आराम प्राप्त होगा। चूर्णों में जाति फलादि चूर्ण, दाडिमाष्टक चूर्ण, इनका प्रयोग बारी बारी से आप पाँच पाँच ग्राम की मात्रा में कर सकते हैं। काढ़ों में धान्य पंचक क्वाथ, ये बहुत ही श्रेष्ठ है। इससे मल भी बंद होता है, मल में थोड़ा से गाढ़ापन आता है। तक्रारिष्ट, तक्रारिष्ट भी उपयोगी है। चार चम्मच दवाई, चार चम्मच पानी भोजन के बाद दोनों टाइम। और एक योग जैसे मैंने पहले बताया था, शतावरी 100 ग्राम, मुलैठी 100 ग्राम और 20 ग्राम मंडूर भस्म, ये एक एक चम्मच दिन में दो या तीन बार सेवन इसका कराएं। रक्त को रोकने के लिए मुलैठी, नागकेशर और धाय पुष्प, मुलैठी, नागकेशर और धाय पुष्प, इनका भी चूर्ण आप एक एक चम्मच दिन में दो तीन बार आप सेवन कराएं। तो इस तरीके से इसमें सर्वश्रेष्ठ चिकित्सा है पर्पटिकल, इसका प्रयोग करें। अन्यथा जो मैंने योग बताए हैं उनका प्रयोग करें। खाना पीना का ध्यान रखें, हल्का खाना जैसे खिचड़ी, दही, दलिया, दही, मिर्ची तली मली चीज़ें, बेसन, मैदा, कार्बोहाइड्रेट्स, ज़्यादा घी वगैरह, गरिष्ठ भोजन, तला मला भोजन, ये सब नहीं करना है। इसका परहेज आपको करवाना चाहिए। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। कल फिर हम लोग इसी वक्त मिलेंगे, तब तक के लिए जय आयुर्वेद।